एक गाँव में एक किसान रहता था। वह खेती करके और महुओं को बेचकर अपने परिवार को पालता था। फागुन का महीना था, उसके महुआ से अच्छी सुगंध आ रही थी। भोजन की तलाश में एक भालू अपनी मादा भालू के साथ घूमता हुआ महुआ के पेड़ के नीचे आया। महुआ टपक रहे थे। उन दोनों ने खूब खाए और कुछ मुँह में भर ले गए। सुबह होने पर किसान आया, उसे जमीन पर गिरे हुए महुए बहुत कम मिले। उसने सोचा कि कोई ना कोई उसके महुआ को चोरी से बीन ले जाता है। रात में वह किसान एक काला कंबल ओढ़कर महुआ के पेड़ पर बैठ गया। कुछ देर बाद भालू और मादा भालू दोनों महुआ खाने को आए। वह इधर उधर घूम फिरकर महुआ खाने लगे। इतने में एक शेर दहाड़ता हुआ वहाँ आ पहुँचा। शेर की दहाड़ सुनते ही भालू महुआ के पेड़ पर चढ़ गया और मादा भालू जंगल में भाग गई। शेर पेड़ के नीचे बैठकर इधर उधर देखने लगा। काले कंबल को ओढ़े हुए किसान ने भालू को देखा और वह घबराया। भालू काले कंबल को ओढ़े हुए किसान को मादा भालू समझकर उसके पास जाने की कोशिश कर रहा था। किसान ने सोचा, अगर मैं नीचे कूदता हूँ तो शेर खाता है और पेड़ पर रहता हूँ तो भालू के मुँह में जाता हूँ। उसने भगवान का नाम याद किया और पास में आते हुए भालू को जोर से लात मारी और धक्का दिया। भालू चिल्लाकर जमीन पर गिरा। गिरने की आवाज सुनकर शेर भागा। भालू को गहरी चोट आई। वह कुछ घंटे में ही मर गया। किसान नीचे उतर चुपके से घर की ओर भागा। गाँव में जाकर उसने सब हाल बताया। बहुत से लोग महुए के पेड़ के नीचे आए और मरे हुए भालू को देखकर किसान के साहस की तारीफ करने लगे। एक बार किसी जंगल के सभी जीव जंतुओं ने चूहों की शिकायत शेर से कर दिया। चूहों ने पूरे जंगल में गहरी गहरी सुरंगें व बिल बनाकर भारी आकार वाले जीवों का चलना मुश्किल कर दिया था। इसलिए जंगल के राजा शेर ने चूहों के वहाँ से निकल जाने के सख्त आदेश जारी कर दिए। राजा का आदेश पाकर चूहों की बिरादरी जैसे तैसे जंगल से बाहर चली गई। अब जंगल के चारागाह में सभी जीव इकट्ठे होते। धूप के दिनों में सभी वहाँ पसर कर आराम करते। एक बार सर्कस वालों को इस चारागाह के जीवों का पता चला। एक दिन जब सब जीव सोए थे तो सर्कस वालों ने बहुत लंबे चौड़े जाल में उन्हें बंद कर दिया। वह दूसरी सुबह सबको पकड़कर चिड़ियाघर व सर्कस में ले जाने की बात कही। सिंहराज सहित सभी जीव बहुत दुखी हुए। चूहों की एक मित्र गौरैया थी। उसने फौरन जाकर चूहों को खबर दी। उधर से चूहों की फौज ने आकर जाल में रोते कराहते जीवों को देखकर बहुत हैरान हुए। सभी चूहे जाल को काटने लगे। सुबह सर्कस के लोगों के पहुँचने से पहले उन्होंने जाल में फंसे सभी जीवों को आजाद कर दिया। जीवों ने चूहों से भारी मन से माफी मांगी और उन्हीं के साथ दूसरे जंगल में चले गए। हमें किसी का भी अपमान नहीं करना चाहिए, न जाने कौन कब हमारे सम्मान की रक्षा में सहायक हो। एक मैना व गौरैया कई दिनों से साथ साथ रहती थी।
दोनों बहुत होशियार थीं। उनकी सभी आदतें लगभग समान थीं, किंतु एक ही आदत एक दूसरे के विपरीत थी। मैना दिन भर बोलती थी, लेकिन खाना खाते हुए चुप हो जाती थी, जबकि गौरैया दिन भर कम बोलती थी, वह खाना खाते समय बोलने लग जाती थी। जब से गौरैया बोलने लगी थी, वह कमजोर भी हो गई थी। एक दिन मैना ने गौरैया से कहा, बहन खाते हुए अधिक बोलना ठीक नहीं होता है। जो अधिक बोलता है वह ठीक ढंग से खा नहीं पाता, जबकि दूसरे वाला सारा अच्छा खाना छट कर जाता है। तुम देख रही हो मैं बोलती नहीं हूँ तो मेरा स्वस्थ कितना अच्छा है, और खाते हुए तुम बोलती हो तो कितनी कमजोर हो। बोलना वही चाहिए जहां इसका बुरा प्रभाव दूसरी चीजों पर ना पड़ता हो। गौरैया उसके संकेत को समझ गई। अब उसके स्वास्थ्य में सुधार होने लगा था। हमें अपनी ऊर्जा व शक्ति का उपयोग सही समय पर सही तरीके से करना चाहिए।